The first technique was ABC technique and the second technique was EOQ, that is economic order quantity technique, where we got quantity and this quantity is the quantity जो हम हमारी रीऑर्डर लेवल मिलने के बाद प्लेस करते हैं। ओके, हम क्या करते हैं, देखो हम जब रीऑर्डर लेवल हमें मिलती है, मतलब जिस लेवल पर हमें न्यू स्टॉक को ऑर्डर करना है, उस वक्त हम जिस क्वांटिटी में उस ऑर्डर को देते हैं उसे बोला जाता है EOQ, मतलब ये इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी। ये जो क्वांटिटी होती है ये फेवरेबल क्वांटिटी होती है हमारे बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन को। अगर आप इस क्वांटिटी में मटेरियल फिर से ऑर्डर कर रहे हो तो ना तो आपको सरप्लस की प्रॉब्लम होगी ना आपको शॉर्टेज की प्रॉब्लम होगी। That's why we have to calculate the EOQ, right? Now in this lecture we are going to see our third important technique, that is stock level. See, stock level मतलब देखो हमने अभी देखा था कि रीऑर्डर लेवल हमें जब मिलेगी तब हम इस ऑर्डर लेवल पर क्या करेंगे, तो हमारा न्यू स्टॉक प्लेस करेंगे, मतलब न्यू ऑर्डर को वहाँ पर हम प्लेस करेंगे। लेकिन हमें ये नहीं पता कि रीऑर्डर लेवल कहाँ पर है और हमें कहाँ ये डेफिनेटली रखनी चाहिए। तो इसी से रिलेटेड होता है हमारा स्टॉक लेवल टेक्निक। सो यहाँ पर हमें बहुत सारी लेवल्स देखने को मिलेगी। फर्स्ट है reorder level, then the second level is maximum level, third is minimum level and fourth one is average level. Okay, so first of all we have to start with the reorder level. Reorder level, आखिर रीऑर्डर लेवल होती क्या है और क्यों हमें रीऑर्डर लेवल की ज़रूरत पड़ती है। देखो रीऑर्डर लेवल मतलब कि देखो आपके बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन में, ऑर्गेनाइजेशन में आप कंसिडर करो कि इतने यूनिट्स अभी है, आप, आपका प्रोडक्शन कंटिन्यूसली वर्क कर रहा है, प्रोडक्शन आप कर रहे हो। ओके, ये कंटिन्यूस प्रोसेस होती है बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन में, हम स्टॉप नहीं कर पाते। तो 120 यूनिट्स आपके बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन में अभी अवेलेबल है, ऐसा कंसिडर करो। फिर देखो जब आप प्रोडक्शन कंटिन्यूसली कर रहे हो तो एक एग्जैक्ट पॉइंट पे आपका स्टॉक ख़त्म होना है, है ना, मतलब ज़ीरो तो स्टॉक होगा ही। तो आपको जब ये स्टॉक ज़ीरो होने का प्रॉब्लम आ जाएगा तो आपका बिजनेस स्टॉप होने की भी प्रॉब्लम होती है। देखो आपके पास 120 यूनिट्स था, डेली बेसिस पे आप ये मटेरियल जो है, जो भी मटेरियल है 120 यूनिट्स आपका मटेरियल है, तो आप ये डे बाय डे यूज़ करते जाओगे, तो जैसे जैसे यूज़ करोगे वैसे आपका मटेरियल ख़त्म हो जाएगा, स्टॉप हो जाएगा फिर आपका बिजनेस। तो ये प्रॉब्लम स्टॉपेज की ना हो, इसीलिए हम क्या करते हैं, हमारा स्टॉक ज़ीरो होने से पहले ही हम न्यू स्टॉक मंगवा लेते हैं, मतलब कि न्यू स्टॉक कि ऑर्डर हम प्लेस कर देते हैं। ऑर्डर यहाँ पर क्या कर देते हैं, प्लेस कर देते हैं। क्यों करते हैं हम न्यू ऑर्डर? देखो ज़ीरो स्टॉक हो गया हमारे पास और कोई भी स्टॉक नहीं बचेगा तो लेबर तो हमारे बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन में आए हुए हैं, हमारे पास मटेरियल नहीं होगा तो हमारा जो कॉस्ट हम इनकर्ड कर रहे हैं कर रहे हैं on the labour and the fixed cost जो होती है हमारे बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन में वो तो वेस्ट हो जाएगी ना, क्योंकि लेबर तो आएंगे और जो फिक्स्ड कॉस्ट होती है हमारे बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन में वो तो कंटिन्यूसली वर्क कर रही है, तो उसका भी हमारा सारा वेस्टेज हो जाएगा। इसीलिए हम स्टॉपेज वाला प्रॉब्लम यहाँ पर नहीं एक्सरसाइज कर सकते, हमें नहीं करना चाहिए। और क्यों होगा स्टॉपेज? देखो आपका बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन है, ये ए आपका बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन है और यहाँ पर समझो कि आपका ये सप्लायर है, ओके, कोई तो एक्स वाई जेड आपका सप्लायर है। जब आपने इनसे कहा कि हमारा हमारा स्टॉक है ज़ीरो, तो हमें स्टॉक की ज़रूरत है, मटेरियल की ज़रूरत है। जब ये जो सप्लायर है आपका आपको मटेरियल सप्लाई कर ही रहा होगा तो समझो कि बाय मिस्टेक उससे जो भी मटेरियल था वो एक्सीडेंटली आपके पास पहुंचा ही नहीं, है ना, कुछ भी हो गया, एक्सीडेंट हो गया, रेनी सीजन था, प्रॉब्लम हो गया और आपके पास मटेरियल पहुंचा ही नहीं। क्यों? और ऐसा समझो कि आपने ऑर्डर दे दिया था लेकिन सप्लायर ने बोला कि अभी हमारे पास स्टॉक अवेलेबल है ही नहीं, तो हमें हमारे दूसरे गोडाउन से माल मंगवाना पड़ेगा, उसके लिए हमें एक पूरा दिन जाएगा। तो क्या करोगे आप, यहाँ पर आपका एक तो एक दिन या बोलो दो दिन वेस्टेज हो रहे हैं, मतलब आपका दो दिन तक क्या होगा, फिर बिजनेस स्टॉप होगा और आपका बिजनेस स्टॉप होगा तो आपको बहुत सारा नुकसान हो सकता है। इसीलिए हम अपने यूनिट ज़ीरो होने से बहुत ही पहले न्यू स्टॉक के लिए ऑर्डर दे देते हैं। लेकिन देखो आपने सोचा तो ऑर्डर आपको ज़ीरो होने से पहले ही देनी है, लेकिन समझो कि आपके पास 120 का 90 यूनिट्स होने के बाद आपने ऑर्डर दिया बहुत सारा बल्कि मटेरियल के लिए और टोटली आपके पास हो गया 150 का यूनिट्स अवेलेबल हो गया। सोचो कोई प्रॉब्लम नहीं 120 यूनिट्स रहना, लेकिन समझो कि आपके पास इतना बल्क में यूनिट्स हो गया तो उसके लिए आपको स्टोरेज कॉस्ट भी देनी पड़ेगी, मतलब आपके पास ज़्यादातर यूनिट्स अवेलेबल होंगे तो आपको उसे स्टोर भी करके रखना पड़ेगा और स्टोर करके रखोगे तो उस पर कॉस्ट भी तो इनकर्ड किया जाएगा। या फिर बोलो कि आपका पेरिशेबल गुड्स है, पेरिशेबल गुड्स होने के बा-, बाद आप ये तो नहीं कह सकते कि पेरिशेबल गुड्स है मेरे तो वो ख़राब नहीं होंगे, ऑफकोर्स ये ख़राब होंगे। आप ज़्यादा स्टॉक मंगवाओगे तो कुछ दिन में वो ख़राब होना स्टा-, स्टार्ट हो जाएगा, मतलब अगेन वेस्टेज हो जाएगा। तो हमें उसी यूनिट में वहाँ पर मंगवाने पड़ते हैं जिस यूनिट को हम या तो स्टोर कर सकते हैं अच्छी तरह से कम कॉस्ट में, या फिर वो पेरिशेबल भी गुड्स होने के कारण भी ख़राब ना हो, मतलब इसी स्टॉक में अपनो आपको मंगवाना पड़ेगा। तो ये स्टॉक तो हमने ई ओ क्यू पर डिसाइड कर दिया, लेकिन कब करोगे ये भी तो देखना पड़ेगा ना, कब करोगे।
आपने ये तो डिसाइड कर दिया कि मुझे कितने यूनिट्स को ऑर्डर करना चाहिए, लेकिन कब करोगे? आपके पास कितना स्टॉक अवेलेबल होने के बाद आप न्यू ऑर्डर दोगे, मतलब 120 का 100 होने के बाद, 90 होने के बाद, 50 होने के बाद, या आपके पास 10 यूनिट्स बचेंगे तब आप न्यू ऑर्डर देखो, दे, देने वाले हो, ये तो आपको देखना पड़ेगा ना, है ना। तो इसी को डिसाइड करने के लिए हम रीऑर्डर लेवल को चेक करते हैं। अब देखेंगे हम कि कैसे हम इसे चेक कर पाएंगे। तो रीऑर्डर के लिए हमने एग्जांपल लिया हुआ है, यहाँ पर 120 यूनिट्स आपके पास अवेलेबल है आपके बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन में। लेकिन देखो आप यहाँ पर डिसाइड करोगी आपके बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन में ज़्यादातर आपको कितने यूनिट्स कंज्यूम करने पड़ते हैं। तो हम एक जस्ट फॉर एग्जांपल एक इंफॉर्मेशन लेंगे जिससे आपको ये बात क्लियर हो जाएगी। सी यहाँ पर हम लेंगे मैक्स, मैक्सिमम आपको कितना कंजम्पशन करना पड़ता है या करते हो आप, नॉर्मली कितना कंजम्पशन करते हो आप, और मिनिमम कितना करते हो। ओके, ये हो गया आपका कंजम्पशन, मतलब कि आप यहाँ पर कितने यूनिट्स डेली बेसिस पे यूज़ कर रहे हो टू प्रोड्यूस द प्रोडक्ट. और यहाँ पर हम देखेंगे टाइम, और ये टाइम होगा कि आपके सप्लायर को आपके पास मटेरियल ला ला कर देने के लिए कितने दिन लगते हैं या कितने घंटे लगते हैं, हम यहाँ पर देखेंगे। तो हम कंजम्पशन देंगे, देखेंगे यहाँ पर डेली बेसिस का, और टाइम देखेंगे हम यहाँ पर डे बेसिस पे ही। ओके, तो देखो कंजम्पशन आपका एक दिन का, फॉर एग्जांपल आप लोग की ज़्यादातर ज़्यादा आप 15 यूनिट्स मटेरियल यूज़ करते हो to produce your product, and normally आपको लग जाते हैं 10 यूनिट्स, एंड मिनिमम देखा तो 5, मतलब एक दिन में आप 5 यूनिट से लेकर 15 यूनिट तक कंज्यूम कर ही लेते हो। मतलब कि आप 5 यूनिट्स का यूज़ करके तो प्रोडक्ट बनाते हो, अगर आपका अच्छा खासा बिजनेस हो रहा है तो 10 या फिर ज़्यादातर ज़्यादा आप अपने लेबर को काम के लिए लगाकर 15 यूनिट्स यूज़ करवा कर प्रोडक्ट बनवा ही लेते हो, है ना। उससे ज़्यादा आप नहीं कर पाते क्योंकि, अ, लेबर्स की भी लिमिटेशन होती है, अपनी वर्किंग कंडीशन की भी लिमिटेड होती है, हमारी पॉलिसीज़ होती है, लिमिटेशंस होती है, इस वजह से आप इससे ज़्यादा नहीं करो, करोगे, उनसे काम नहीं करवा सकते हो। देन द डे बेसिस, तो देखो कि जब आप सप्लायर को ऑर्डर दे रहे हो तो उन्होंने बताया कि मुझे ज़्यादातर ज़्यादा कितने दिन लगेंगे, 4 दिन में आपका मटेरियल पहुंच जाएगा और कम से कम 2 दिन में, और एवरेज बोलो तो 3 डेज़ में आपके पास आ ही जाएगा मटेरियल। ओके, तो ये बात तो क्लियर हो गई यहाँ पर कि आपको कितने दिन में मटेरियल मिलने वाला है और आपका मैक्सिमम कंजम्पशन कितना है। ओके, तो इस हिसाब से हम क्या करेंगे, डिसाइड करेंगे कि हमारे लिए रीऑर्डर लेवल कौन सी होगी, मतलब कि कितने यूनिट्स हमारे बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन में रिमेन होने के बाद, बचने के बाद हम अपनी न्यू ऑर्डर को प्लेस करेंगे।
ये हम यहाँ पर देखेंगे। सी कि आपके पास वन यूनिट्स थे पहले अवेलेबल, है ना, इतने यूनिट्स अवेलेबल थे। हमने देखा कि मैक्सिमम कितने यूज़ करते हैं। देखो आपको मैक्सिमम को ही यहाँ पर कंसीडर करना है, आप मिनिमम को नहीं कंसीडर करोगे। क्यों? देखो यहाँ पर मैं एग्जांपल दूंगी, जब आपके यहाँ कोई मेहमान वगैरह आते हैं तो आप क्या कंसीडर करते हो। देखो मैं यहाँ पर एक ईजी वाला एग्जाम्पल आपको दूँ, देना चाहूँगी। वन सेकेंड, या हम थोड़ा सा ये चेक कर लेते हैं ताकि आपको और आसानी से समझ आए। सी देखो आपके यहाँ क्या है कि कुछ रिलेटिव्स आने वाले हैं, कंसिडर करो एक्स वाई जेड कोई तो रिलेटिव्स है, दो मेल है और टू फीमेल है। ओके, सो हमारी जो, जो भी माँ होती है तो वो डिसाइड करते हैं कि अब रोटियाँ कितनी बनानी होगी, है ना, क्योंकि हमें वेस्टेज नहीं करना है, एट एनी कॉस्ट हमें रोटी वेस्ट नहीं करनी है, और हुई तो भी कम से कम, मतलब मिनिमम वेस्टेज हो, ज़्यादा वेस्टेज ना हो, ये कंसिडर कर रहे हो आप, कंसिडर करो। तो टू मेल्स के लिए माँ ने हमारे कंसिडर कर लिया कि अगर मेल है तो मैक्स टू मैक्स थ्री रोटीज़ खाएंगे। कितनी खाएंगे? थ्री रोटीज़ वन पर्सन खाएगा। और ये जो फीमेल होती है वो टू रोटीज़ खाएंगी, राइट, इससे ज़्यादा नहीं खा पाएंगे वो, मतलब कि ज़्यादातर ज़्यादा थ्री और इनका ज़्यादातर ज़्यादा दो, कम से कम खाएंगे तो एक खा लेंगे, ये एक या दो खा ही लेंगे, है ना, उससे ज़्यादा तो नहीं खाएंगे। मतलब आप यहाँ पर क्या कंसिडर कर रहे हो कि मैक्स टू मैक्स कितना है वही कंसिडर करके हम यहाँ पर क्या करेंगे, तो हमारा जो खाना है वो बनाएंगे, रोटी जितनी बनानी है हम बनाएंगे। तो क्या करेगी हमारी माँ, तो एक टाइम के लिए या दो टाइम के लिए वो रहने वाले हैं वो भी चेक करेंगी। ये हो गया कंजम्पशन, कंजम्पशन कितना है इनका, देखो हम एक पर्सन का ही निकालेंगे, एक पर्सन का कंजम्पशन कितना है। ओके, सो यहाँ पर हो गया कंजम्पशन और टाइम पीरियड, मतलब कि ये कितने दिन रहने वाले हैं। अगर एक दिन रहेंगे तो एक दिन में दो बार ही वो खाना खाएंगे, ये भी दो बार खाएंगे, है ना। तो देखो एक इंसान को तीन रोटी के हिसाब से दो, दो टाइम का खाना, मतलब कि कितनी छः रोटीज़ एक इंसान को लगने वाली है। यहाँ पर हम देखेंगे तो दो रोटी के हिसाब से दो टाइम के लिए कितनी लगेगी, चार रोटी। मतलब कि हमने क्या किया, यहाँ पर हमारे पास दो मेल है तो हम इसे टू से मल्टीप्लाई कर देंगे, है ना, ट्वेल्व एट, मतलब कि ट्वेंटी रोटी से ज़्यादा तो बनाने की ज़रूरत है ही नहीं, है ना। अगर आप ये कैसे कंसिडर कर रहे हो, आप आपने क्या क्या देखा कि कंजम्पशन कितना है एक पर्सन का, उसी के साथ कितने वक्त के लिए खाने वाले हैं, है ना। तो हमारा क्या होगा, यहाँ पर ट्वेंटी रोटीज़ बनाएंगे। अगर आप ऐसे ही बनाओगे, थर्टी रोटीज़ बनाओगे तो आपका टेन तो वेस्टेज जाने वाला है। अगर यहाँ पर ये इन्होंने एक दो कम भी खाए तो ज़्यादातर ज़्यादा कितनी फिफ्टीन रोटियाँ, मतलब पाँच रोटियाँ आपकी क्या हो जाएगी यहाँ पर वेस्ट हो जाएगी। अगर ये करोगे तो आपकी टोटल कितनी वेस्ट हो जाएगी, पंद्रह वेस्टेज हो जाएगी। तो आप ऐसा क्यों करते हो, क्या ज़रूरत है ऐसा करने की, क्यों हिसाब लगाते हैं हम? और हम जब हिसाब लगाते हैं तब कैसा हिसाब लगाते हैं, मैक्स टू मैक्स का हिसाब लगाते हैं। कितना हिसाब लगाते हैं? मैक्स टू मैक्स। वो दिन में दो बार खाएँगे या नहीं ये भी फिक्स नहीं है, है ना, और कितने खाएँगे ये भी फिक्स नहीं है। लेकिन हम मैक्स टू मैक्स क्यों यहाँ पर लगा रहे हैं? क्योंकि फोरकास्टिंग करेंगे हम तो मैक्स का ही यूज़ करेंगे। ज़्यादातर ज़्यादा दो टाइम का वो खाने वाले हैं, एक दिन रहेंगे तो, और दूसरी चीज़ हमारी हो जाएगी कि ज़्यादातर ज़्यादा थ्री या फिर टू रोटीज़ खाने वाले हैं, इससे ज़्यादा नहीं खा पाएँगे। मतलब हम मैक्स टू मैक्स का यूज़ करते हैं। क्यों करते हैं? क्योंकि अगर वो खाने के लिए बैठ भी गए, अगर रोटियां कम पड़ गई तो हमारा तो इमेज ख़राब हो जाएगा, रेपुटेशन ख़राब हो जाएगी, राइट। फैमिली में हमारा रेपुटेशन ख़राब हो जाएगा तो हमारी जो फैमिली गुडविल है वो भी ख़राब हो जाएंगी, तो वो नहीं होने देना है हमें, राइट। तो इसी वजह से हम अपने बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन में भी मैक्स टू मैक्स का ही यूज़ करके रीऑर्डर यूज़ करेंगे। क्यों करेंगे? देखो, अगर रीऑर्डर करने हैं मैक्स टू मैक्स का यूज़ करोगे तो आपका प्रॉब्लम, शॉर्टेज का प्रॉब्लम कैंसिल हो जाएगा, शॉर्टेज होगा ही नहीं, और सरप्लस भी होगा तो उतना ज़्यादा नहीं होगा कि आपको lots of wastage of money हो जाए, मतलब होगा तो भी बहुत कम होगा, रेयर होगा, एकदम से कम होगा। तो हमारे लिए दोनों भी प्रॉब्लम यहाँ पर नहीं होंगे, इसीलिए हम कंसिडर करेंगे कि मैक्स टू मैक्स को देके। देखो, अगर आपका मटेरियल कम पड़ गया तो आपका बिजनेस स्टॉप हो जाएगा, अगेन स्टॉप हो जाएगा तो आपका मार्केट में गुडविल कम हो जाएगा। अगर एक भी कस्टमर को आपने वक्त पर मटेरियल सप्लाई नहीं किया तो वो दूसरी जगह पर अपना मटेरियल लेने जाएगा, अपना प्रोडक्ट, अपना गुड्स लेने जाएगा। मतलब एक अगर कस्टमर को आप खो दे रहे हो, मतलब आपकी रिप्यूटेशन कम कर रहे हो, तो वो इनडायरेक्टली आपका मनी लॉस भी हो ही जाएगा। तो हमें ये नहीं होने देना है। तो रीऑर्डर लेवल हम कैसे कंसिडर करेंगे? 120 यूनिट्स हमारे यहाँ रिमेनिंग थी, 120 हमने देखा। हर दिन आप 15 यूज़ कर रहे हो, हर दिन कितना यूज़ कर रहे हो आप? 15-15 करके यहाँ पर मटेरियल यूज़ करते जाओगे। सी, तो इस हिसाब से हम यहाँ पर देख सकते हैं कि कैसे यूज़ करना है। हमने अभी आपको बताया था कि 15-15 मतलब कि मैक्स टू मैक्स को हमें कंसिडर करना है। तो यहाँ पर हमारी जो फॉर्मूला है वो बन जाता है reorder level is equal to maximum consumption into maximum time period. Got it? ये हमारा फॉर्मूला बन जाता है। अब हम देखते हैं कि कैसे हमने ये फॉर्मूला डिसाइड किया है। तो 15-15 यूनिट आप रोज़ से रोज़ यूज़ कर रहे हो, 120 का कितना बच जाएगा?
वन नॉट फाइव बच जाएगा। पंद्रह यूनिट अगले दिन यूज़ कर लिए, फिर आपका कितना रह जाएगा? नाइन्टी यूनिट्स पंद्रह और यूज़ कर लिए आपने, सेवेंटी फाइव हो जाएगा, पंद्रह और यूज़ कर लिए मटेरियल अगले दिन, तो ये हो गया सिक्सटी। आप कंसिडर कर रहे हो पाँच से लेकर पंद्रह से ज़्यादा आप नहीं यूज़ कर रहे हो, तो पंद्रह भी यूज़ करोगे तो कितना बच जाएगा? ये आ गया आपका सिक्सटी। तो हमने ये सिक्सटी कैसे निकाला, फॉर्मूला में पुट कर कर बताते हैं आपको। मैक्सिमम कंजम्पशन कितना है आपका? फिफ्टीन यूनिट्स का है। मैक्सिमम टाइम पीरियड कितना है आपका? फोर डेज का है, मतलब सप्लायर चा, चार दिन में आपके यहाँ मटेरियल पहुँचा देगा। ये आ गया आपका सिक्सटी यूनिट्स। जब आपके पास सिक्सटी यूनिट्स बच जाएगा तब आप क्या करोगे, अपना रीऑर्डर यहाँ पर दोगे। मतलब कि ये वन ट्वेंटी होगा या वन एटी होगा, टू हंड्रेड यूनिट्स होगा, डजेंट मैटर। आपको ऑर्डर कब देनी है, आपके पास जब सिक्सटी यूनिट्स आपके बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन में रह जाएँगे तब को आपको देनी है रीऑर्डर। समझ में आया क्यों हम 60 यूनिट्स बचने के बाद ऑर्डर दे रहे हैं? क्योंकि यहाँ पर है आपका सप्लायर, तो आपका सप्लायर आपकी मटेरियल कितने दिन में देगा, चार दिन में आपको सप्लाई करेगा। और अगर आप देखो यहाँ पर हम करके दिखाते हैं आपको, ये हो गया one two three and four days. तो आप 60 यूनिट्स रहने के बाद जब ऑर्डर दोगे तो पंद्रह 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 कर कर आप इसे चार दिन में यूज़ कर लोगे और चौथे दिन आपका मटेरियल आपके बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन में आ जाएगा। तो हमने ये कैसे लगाया, चार दिन में हमारा सप्लायर चार दिन में दे, तीन दिन में दे, दो दिन में दे, डजेंट मैटर, पर पूरा ख़त्म होने से पहले उसका ऑर्डर, हमारा ऑर्डर जो है वो फुलफिल कर देगा, है ना। तो हमने ये चार दिन का हिसाब लगाया मैक्स टू मैक्स को लेकर। हमारे पास सिक्सटी यूनिट्स बची थी, हम चार दिन तक उसे कम्प्लीटली फिनिश कर देंगे, तब तक हमारा न्यू स्टॉक आ जाएगा, है ना। तो इसीलिए हम फॉर्मूला यूज़ करते हैं reorder is equal to maximum consumption into maximum time period. ख़त्म। तो ये आपको फॉर्मूला याद रखना है रीऑर्डर लेवल का। See the next formula is maximum level. अब सब आपको आसानी से समझ आएगा। मैक्सिमम लेवल, ये फर्स्ट वाला जो था वो आपको याद रखना, मतलब समझना बहुत ज़रूरी था, इसलिए हमने इतना आपको समझाया है इन डिटेल। अब आपको ये नहीं भूलना है। See the next is maximum level. आप मैक्सिमम लेवल क्यों डिफाइन करोगे? क्योंकि देखो अभी हमने आपको बताया था, वन सेकेंड, <clears throat> तो आपको अभी हमने बताया था कि हमारे पास जो भी <clears throat> लेवल होते हैं, मैक्सिमम एवरेज होगी, और मिनिमम होगी, है ना। तो जब हम रीऑर्डर देंगे तो आपको मिनिमम से ज़्यादा और मैक्सिमम से कम यहीं पर कहीं पर तो ये ऑर्डर प्लेस करनी होगी। जब आपका स्टॉक मिनिमम हो जाएगा या यहाँ पर रहेगा, अगर आपका स्टॉक मैक्सिमम स्टॉक है बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन में तो आपको ज़रूरत नहीं है रीऑर्डर करने की। अगर आपके पास स्टॉक मिनिमम होता है तो इससे ज़्यादा अगर आपका स्टॉक होने लगे तो ये डेंजरस लेवल हो जाएगी, मतलब अब आपको प्रॉब्लम है कि आपका बिजनेस स्टॉप हो जाएगा। तो आपको ये डिफाइन करना पड़ता है कि मिनिमम कहाँ पर है, मैक्सिमम कहाँ पर है और एवरेज कहाँ पर है। जैसे ही मैक्सिमम होगा आप रिलैक्स करोगे, कोई ज़रूरत नहीं है टेंशन लेने की। एवरेज हो जाएगा तो आपको फोकस करना पड़ेगा कि अब स्टॉक कम होता जा रहा है, जा रहा है तो हमें अभी, अ, सोचना पड़ेगा कि हमें स्टॉक नया मंगवाना है। अगर मिनिमम लेवल से नीचे जा रहे हो तो समझो कि स्टॉप होने वाला है, फिर आपको प्रॉब्लम हो सकती है। तो मिनिमम लेवल तक जाने से पहले आपको ऑर्डर देनी होगी। एवरेज तक आपका स्टॉक, आपका मटेरियल बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन में जो आपका मटेरियल है वो एवरेज तक आने के बाद आपको सोचना स्टार्ट करना पड़ेगा कि अभी हमें ऑर्डर करनी है, है ना। आप ध्यान दोगे अब और मिनिमम से पहले ऑर्डर दे डालोगे, इसीलिए आपको ये तीन ही लेवल को स्टडी यहाँ पर करनी पड़ती है। तो कैसे निकालेंगे हम कि अपने बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन में स्टॉक मैक्सिमम लेवल तक है, तो इसकी जो फॉर्मूला है इसका वो है रीऑर्डर लेवल जो हमने अभी देखी थी प्लस रीऑर्डर क्वांटिटी जो आपको पहले पढ़ा चुके हैं हम, क्वांटिटी माइनस इन ब्रैकेट, देखो माइनस इन ब्रैकेट क्या लेते हैं हम, मिनिमम कंजम्पशन, कम से कम कितना कंजम्पशन करते हो आप, consumption <coughs> sorry minimum time period, got it. See here is the easiest form, formula of maximum level. Reorder कितनी थी हमारी, हमारी रीऑर्डर क्वांटिटी कितनी, कितनी थी, मतलब हमें कितनी रीऑर्डर कर रहे थे अभी हमने देखा था कि कौन से जगह पर आने के बाद हमें रीऑर्डर देनी है और उसके साथ हम ऐड कर देंगे रीऑर्डर क्वांटिटी, कितने क्वांटिटी में हमें क्या करनी है कि ऑर्डर करनी है। हमारे बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन में बचा था कितना, 60 यूनिट्स। रीऑर्डर क्वांटिटी आप कंसिडर कर लो यूँ ही कि हमारे यहाँ हमने ई ओ क्यू में निकाला था 100 यूनिट्स, ओके। तो ये 100 यूनिट्स हमारा रीऑर्डर क्वांटिटी है। तो मिनिमम कंजम्पशन कितना था हमारा, हमने अभी आपको दिखाया था। ये वाला प्रॉब्लम आपको आगे रख कर स्टडी करनी है।
ओके, तो आपका इस, आप इसे का स्क्रीनशॉट ले लो या नोटबुक पे आपके यहाँ लिख लो अच्छे से और फिर स्टडी करना है इसे। सी, तो हमारे पास क्या था, तो मिनिमम कंजम्पशन हम कितना करते हैं, पाँच यूनिट्स, कम से कम हम पाँच तो कर ही लेते हैं। और हमारा जो मिनिमम टाइम पीरियड था वो कितना था, टू डेज़ का था। ओके, इस तरह से हमें क्या मिल जाएगा यहाँ पर, one sixty minus five into two is equal to ten, so one fifty. तो मैक्सिमम हमारा क्या है, ये 120, जब हमारे यहाँ 150 यूनिट्स बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन में होंगे तो आपको चिंता की कोई बात नहीं होगी। आप ना ही थिंक करो अबाउट द न्यू ऑर्डर और आपको यहाँ पर न्यू ऑर्डर प्लेस करने की ज़रूरत नहीं है। ये मिल जाएगा हमें मैक्सिमम लेवल के हिसाब से। मतलब मिनिमम को आप अगर इस टोटल से लेस करोगे तो आपका क्या आ जाएगा, मैक्सिमम आ जाएगा। ये तो कॉमन सेंस की बात है, right. See the next one is minimum level. अब देखो मिनिमम लेवल कैसे हम डिफाइन करेंगे, यहाँ पर कैसे निकाल सकते हैं कि मिनिमम लेवल क्या है। तो इसका फॉर्मूला हम पहले देखेंगे, उससे आपको पता चल ही जाएगा। Reorder level, see reorder level हमने अभी निकाली थी। अगर आप रीऑर्डर लेवल से निकाल दोगे आपका नॉर्मल वाला consumption into normal reorder period, okay, तो आप अपने रीऑर्डर लेवल में से नॉर्मल वाला निकाल दोगे तो मिनिमम वाला ही बचेगा, राइट। ये टोटल था तब क्या था आपका, ये मैक्सिमम वाला पूरा जितना ऑर्डर था वो था। अगर आप अपने रीऑर्डर लेवल में से नॉर्मल वाला निकालोगे तो बचेगा मिनिमम वाला। तो री रीऑर्डर लेवल कितना है हमारा, सिक्सटी यूनिट था। नॉर्मल कंजम्पशन हमने क्या बोला था, टेन इंटू हमारे कितने डेज थे जो कि नॉर्मल थे, सो सिक्सटी माइनस थर्टी हो जाएगा हमारा थर्टी यूनिट्स। जब हमारे पास थर्टी यूनिट्स हो जाएंगे तो आपको सोचना पड़ेगा कि अब इससे ज़्यादा अगर गए तो हमारा बिजनेस स्टॉप हो सकता है। ओके, वन फिफ्टी हमारा मैक्सिमम हो गया, थर्टी हमारा मिनिमम हो गया। वन फिफ्टी है तो रिलैक्स रहो, थर्टी होने से पहले न्यू ऑर्डर प्लेस करो। और ये फोर्थ वन आपका हो जाएगा एवरेज लेवल। तो एवरेज लेवल आप कैसे निकालोगे, ये तो बहुत ही इजी है। एवरेज लेवल के लिए आपको ज़्यादा से ज़्यादा कितना दिमाग लगाना पड़ेगा। देखो हमने अभी जो निकाला था आसानी से, जो था हमारा मिनिमम लेवल प्लस करो उसमें मैक्सिमम लेवल, मैक्सिमम लेवल और डिवाइड कर दो उसे दो से, काम ख़त्म, एवरेज लेवल आ जाएगा आपका। देखो हमारे पास आया था वन फिफ्टी, सॉरी थर्टी हमारा मिनिमम है, वन फिफ्टी हमारा मैक्स है, डिवाइडेड बाय टू कर दो, one eighty divided by two, so आ जाएंगे हमारे नाइन्टी यूनिट्स। ओके, सो ये आ गए thirty plus one fifty divided by two is equal to one eighty divided by two, मतलब नाइन्टी यूनिट्स हमारे क्या हो जाएंगे, एवरेज हो जाएंगे। मतलब कि वन फिफ्टी है तो रिलैक्स रहो, और नाइन्टी है तो सोचना स्टार्ट करो, थर्टी होने से पहले अपनी न्यू ऑर्डर यहाँ पर प्लेस करो। वैसे तो हमने डिसाइड कर लिया है सिक्सटी, हमने बताया था आपको मिनिमम से कहीं पर तो ऊपर एंड मैक्सिमम से नीचे होता है हमारा reorder level, reorder level. Okay, आपको ये तीनों बातें समझ में आ गई हो तो आपके लिए ये वाली टेक्निक भी आसान हो गई है। ओके, तो ये थी हमारी three techniques of material control. तो फिर से एक बार ए बी सी टेक्निक को देखो, ई ओ क्यू को देखो और फिर इसे देखो ताकि आपको सारी टेक्निक याद हो जाए। नेक्स्ट लेक्चर में हम यहाँ इस सारे पार्ट पे थोड़ा सा और प्रैक्टिस करेंगे।